आज का फर्स्ट वर्ड है मिम्याना जैसे गोट शीप मिम्याते हैं अभी आपने जो सुनी वो मिम्याने की आवाज थी वैसे मिम्याना को इंगलिश में कहते हैं ब्लीट ब्लीट मतलब मिम्याना नेक्स्ट गुर्राना जैसे जानवर अगरा का गुर्राना और ये भी एक तरीकी की साउंड है और इसे हम इंगलिश में कहेंगे ग्राउल ग्राउल मतलब गुर्राना नेक्स्ट दहारना दहारना ये भी एक तरीकी की साउंड है जैसे शेर दहारता है जैसे अभी आपने जो सुनी वो दहारने की वाजती बाइदवे दहारना इसे हम इंगलिश में कहते हैं रोर मतलब दहारना नेक्स ते बोकना बोकना ये भी एक तरीकी की साउंड है और ये कुत्ते की साउंड होती है कुट्टा के करता है भौकता है इसे हम इंग्लिश में कहते है बाक या आप बोल सकते हो वुफ इसका भी मतलब होता है भौकना नेक्स्ट है चीची करना चीची करना भी एक तरीकी की साउंड है चुए की साउंड है चुए क्या करते है चीची करते है और इसे आप इंग्लिश में कहते है स्कुीक स्कुीक मतलब चीची करना नेक्स्ट है हिन हिनाना, हिन हिनाना भी एक तरीकी की साउंड है, जैसे गोडे वगरा का हिन हिनाना जैसे अभी आपने जो साउंड सुनी वो हिन हिनाने की थी, बाइद अवे हिन हिनाना, इसे हम इंग्लिश में कहते हैं, ने, मतलब हिन हिनाना नेक्स्ट है बिन बिनाना, बिन बिनाना भी एक तरीकी की साउंड है जो मदू मक्की प्रड्यूस करती है जैसे अभी आपने जो सुनी वो बिन बिनाने की अवाज थी, इसे हम इंगलिश में कहते हैं बज, बज मतलब बिन बिनाना नेक्स्ट है चैचाना चैचाना भी एक तरीकी की साउंड है जो पच्ची प्रड्यूस करते है जैसे अभी आपने जो साउंड सुनी वो चैचानी की थी बाइदवी चैचाना इसे हम इंगलिश में कहते हैं ट्विटर या आप यूज कर सकते हो चप दोनों का ही मतलब होता है चैचाना नेक्स्ट है चिंगार्ना चिंगार्ना ये भी तरीकी की साउंड है जो हाती प्रड्यूस करता है और अभी आपने जो साउंड सुनी वो चिंगार्ने की थी और इसे हम इंगलिश में कहते हैं ट्रम्पिट trumpet मतलब चिंगारना और अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो प्लीज इस वीडियो को लाइक शेर ज़रू करिए क्योंकि आपके लाइक शेर करने से मुझे motivation मिलता है और भी वीडियो बनाने का सो प्लीज इस वीडियो को लाइक शेर कीजी और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजी नेक्स्ट है मियाव मियाव करना ये भी एक तरीकी की sound है जो बिल्ली प्रड्यूस करती है और इसे हम इंगलिश में कहते है मियाव मियाव मतलब मियाव मियाव करना next ते cc करना cc करना ये भी एक तरीकी की sound है और ये sound जो है वो sap produce करता है जैसे अभी आपने जो sound सुनी वो sap की sound थी और इस हम English में कहते है hiss hiss मतलब cc करना next तर्टर करना तर्टर करना ये भी एक तरीकी की sound है जो medic produce करता है जैसे अभी आपने जो sound सुनी वो medic की थी और इसे हम English में कहते है croak croak मतलब तर्टर करना next ते कुट कुटाना ये किड़ किड़ करना ये भी एक तरीकी की sound है जो मुर्गा ये मुर्गी produce करते है जैसे अभी आपने जो सुनी वो कुट कुटाना की अवास थी और इसे हम English में कहते है klak klak मतलब कुट कुटाना ये किड़ किड़ करना next ते कुखना ये गुटर कुट करना ये भी एक तरीकी की हमारी sound है जो की कबूतर produce करते है klak klak जैसे अभी आपने जो साउंड सुनी वो कुखना की थी और इसे हम English में कहते है klak klak मतलब कुखना ये गुटर कुट करना next ते काव काव करना ये भी एक तरीकी के हमारी sound होती है जो कववे produce करते है klak next ते देचू देचू करना ये घदे का रेकना ये भी एक तरीकी की sound है जो घदा produce करता है klak जैसे अभी आपने जो सुनी वो घदे की ये वास्ती और इसे हम English में कहते है klak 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 मतलब देचू देचू करना ये रेकना आप इसके लिए एक और वर्ड यूज कर सकते हो hee haw इसका भी मतलब होता है देचू देचू करना ये रेकना next ते रांबना रांबना भी एक तरीकी की sound है जो काव प्रड्यूस करते है जैसे अभी आपने जो sound सुनी वो काव प्रड्यूस करती है और इसे हम English में कहते है moo moo मतलब रांबना next ते उल्लू की अवाज जैसे अभी आपने जो सुनी वो उल्लू की अवाज है और इसे हम English में कहते हूट हूट मतलब उल्लू की अवाज next ये बत की अवाज बतक की अवाज कुछ इस तरीके से होती है वो quake quake करती है और इसे हम इंग्लिष में कहते है quake next ये फुफ कारणा फुफ कारणा का मतलब होता है पशूओं का नाक और मु mi से हवा निकालते होए अवाज कारना हुखना भी एक तरीकी की साउंड है जो कि कुट्टे प्रड्यूस करते और भेड़ी प्रड्यूस करते जैसे अभी आपने जो साउंड सुनी वो हुखना की थी और इसे हम इंगलिश में कहते हाउल हाउल मतलब हुखना नेक्स ते सूर की अवाज जैसे अभी आपने जो साउंड सुनी वो सूर की अवाज थी और इस साउंड को हम इंगलिश में कहते हैं ओइंक मतलब सूर की अवाज नेक्स ते डकारना डकारना भी एक तरीकी की साउंड है जैसे सांड डकारता है कुछ इस तरीकी से और इसे हम इंग्लिश में कहते हैं, बैलू, मतलब डकारना नेक्स्टे बंदर की अवाज, बंदर की अवाज को इंग्लिश में कहते हैं, जिब़, मतलब बंदर की अवाज नेक्स्ट है फर्फडाना, फर्फडाना मैंसे भी sound produce होती है, जब पच्ची अपने punk फर्फडाते हैं तो sound produce होती है, वैसे फर्फडाना को इंग्लिश में कहते हैं, flap, flap मतलब फर्फडाना, नेक्स्ट है घोडे की खुर से निकलने वाली अवाज, जैसे अभी आपने जो सु और इसे हम इंग्लिश में कहते हैं, clip-clop, clip-clop, and the last one is kukdu-ku, ये मुर्गे की अवाज होती है, कुछ इस तरीके से, और इसे हम इंग्लिश में कहते हैं, cock-a-doodle-doo, cock-a-doodle-doo, मतलब kukdu-ku, ये दोनों आज की quiz हैं, लिख की बताएए, comment section में इसकी answer, और ये वीडियो को क कैसे लगा, ये भी लिख की बताएए, मिलते हैं नेक्स वीडियो में एक नएट आपिक की साथ, till then take care, keep practicing, bye-bye.